हालो गाईज वेलकम बैक तो माई चैनल आप देख रहे हैं AIO क्रेशन्स आई होप या लादिंग गूड दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही इंट्रस्टिंग होने वाली है मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक ऐसा डिवाइस जो कि आप इंस्टॉल कर सकते हैं अपनी टू विलर या फॉर विलर में आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं यह आपके इंस्टॉल हो जाएगा हॉन में यह मैंने पर्चेस किया है Amazon से यह 200 रुपे का बढ़ा है 200 रुपी स इसकी MRP है इसको कैसे इंस्टॉल करना है यह क्या है यह कैसे काम करता है पूरी जानकारी मैं दूँँ आपको इस वीडियो में अगर आप चैनल में नए है तो चैनल को कर लिजे सब्सक्राइब साथी साथ बैल आइकन दबा दीजे क्योंकि मैं इस चैनल पर टू विलर से आप सभी के लिए इंटरस्टिंग वीडियो लेकर आता रहता हूं चलिए दोस्तों मैं आपको बता देता हूं यह डिवाइस क्या है यह कैसा दिखता है दोस्तों यह डिवाइस कुछ ऐसा है इसमें कुछ वायर्स है जो की बहुत ही इजी है इंस्टॉल करना दोस्तों देखेंगे आपको अच्छे से समझ आ जाएगा कौन सी वायर कैसे कनेक्ट की जाती है दोस्तों इस डिवाइस को बला जाता है हॉन ट्यूनर इसकी है जो आपका गाड़ी का हॉन है वह पांच अलग-अलग पैटेंस में आवाज निकालेगा पांच अलग-अलग तरीके की ट्रंपेट हॉन लगे हुए हैं चले मैं आपको एक बार इसकी वायरिंग के बारे में बता देता हूँ जो की बहुत इजी है इंस्टॉल करना देखने में यह बहुत सारी वायर दिख रही है लेकिन इसमें पहले से ही अलग-अलग कंपनी ने कंपनी फिटेड अलग- यह जो 2 वायर देख रहे है एक में फ्यूस लगा हूँ यह रैड वायर और यह ब्लैक वायर आप बैटरें के नेगिटिव में लगा दीजे या फिर आप इसको किसी भी मैटल में कर दीजे ग्राउंड कर दीजे क्योंकि पूरी जो गाड़ी होती हो उसमें नेगटिव चा और आपके गाड़ी में अगर की नहीं लगी होगी तो भी आपका हान बज़ेगा जैसे बच्चेंगे या कोई भी आपके गाड़ी को छीड़ेगा हॉन का बटन दवाएगा तो भी हान बज़ेगा दोस। जब भी आप इस वाइर को लगाएंगे जो की ignition का on off करने का होता है उसके नीचे जो 2 wires होती हैं उसमें आप उसकी positive में ये connect कर देंगे ये आपका वाह से इसको positive charge मिल जाएगा ये चाबी के नीचे जो 2 wires होती हैं वहाँ connect होगा ये मैंने आपको बता दिया ये जो माइनस का है या आप चाहें तो इसको बैटरी में भी लगा सकते हैं या फिर आप इसको किसी मैटल में स्क्रू से टाइट कर सकते हैं उसके बाद जो बसता है आपका ब्लू वाली जो ब्लू वायर बसती है यह आपको लगानी है जो company fitted जहाँ आपके अभी horn लगे वे हैं जब आप वो horn निकाल देंगे तो दो wires होंगी उस wire में आप सबसे पहले चेक करेंगे कि positive charge किस्म है यह उस वाली में लग जाएगी यह blue wire जो दो wires आ रही होंगी उसमें से देखना है आपको कि positive wire कौन सी है उसमें लग जाएगी यह वाली आपकी blue वाली वायर फिर दोस्तों उसके बाद बस्ते हैं यह जो दो wire इसमें company ने पहले सी thimber लगा के अलग-अलग set बनाया वहा है एक आपकी right side के horn में लग जाएगी एक आपकी left side के में लग जाएगी अब आपको सबसे इसमें एक जरूरी बात ध्यान रखनी है आपको देखना है कि आपके जो दो set horn के होते हैं उसमें low frequency होता है एक high frequency होता है एक के ओपर high लिखा होता है edge बना होता है एक में L low लिखा होता है तो आपको यह चेक कर लेना है अगर आपके low में आप यह वाली wire connect करते हैं low में यह करते हैं और high में यह करते हैं और आवाज आपकी अगर hawns की कम आती है तो आप इसको change कर लें change करने के बाद आप इसको check करें अगर आप पहले time में आपको तेज आवाज आ रही है तो आप इसको as itis रख लें अगर आपके हॉन यह लगाने के बाद हॉन की आवाज कम आ रही है पैटन्स अलग-अलग आवाज निकाल रहा है लेकिन कम निकाल रहा है तो आप इसको wires को interchange कर लें left वाले हॉन में यह वाली लगा दे right वाली में यह अगर कम आ रही है तो right वाली में यह लगा दे left वाली में यह तो आप समझ के होंगे कि यह वाले कैसे करना है बाकी जो wires बची है यह बहुत ही easy है यह मैंने आपको बता दिया है चाबी के नीचे जो दो wires आती है ignition के नीचे यह महाँ लगा देनी है यह आपका जो company fitted जहां भी horn लगाया है जो दो wires आ रही है उसमें चेक कर लेना positive charge किसम है यह उसमें लग जाएगी blue वाली और जो यह वाली है black यह आप चाहे तो battery में लगा दीजे या फिर आप इसको ground दे दीजे कहीं metal में किसी screw के नीचे tight करके तो दोस्तो बहुत ही easy installation है देखने में wires लग रही है कि कैसे install करें हैं बहुत ही easy है यह install करना तो चलिए ज़्यादा time waste नहीं करता है मैं आपको लेके चलता हूँ अमनी bike के पास और इसको install करके दिखाता हूँ कि कैसे इसको install किया जाता है तो दोस्तो यह है हमारी 220 pulser इसमें install करेंगे हम यह tuner सबसे पहले हम क्या करेंगे जो red wire है वो हम इसका जो चाबी के नीचे जो lock है उसमें 2 wires होती है उसमें connect करेंगे हम देख लेंगे कि जब हम चाबी on करते हैं तो इस red wire में current आना चाहिए और जब हम आफ करेंगे तो इस red wire में supply बंद हो जानी चाहिए current बंद हो जाना चाहिए तो हमें वो wire निकालनी है इसके handle lock के नीचे जो 2 wires होती है उसमें positive wire हमें देखनी है और जो red wire ट्यूनर की जो red wire है यह इसमें connect कर देनी है जैसे कि आप यह वीडियो में देख पा रहे है दोस्तों installation बहुत ही असान है आपको कोई wire cut नहीं करनी है कहीं joint नहीं मारना है बहुत ही simple तरीके से आप इसको install कर सकते हैं जैसे कि आप देख पा रहे हैं यह red wire लगा दी है इसके बाद हम connect करेंगे black wire आप चाहें तो battery के negative में भी लगा सकते है negative terminal में बैटरी के लगा सकते है या फिर जैसे मैं लगा रहा हूं nut bolt के नीचे इसे metal में connect कर सकते हैं हान में जो हमारी wires लगेंगी उसके अलग से company ने पहले से pair बनाए हुए है यह हम इसमें लगा देंगे जैसे कि आप देख पा रहे है तो चलिए पहले मैं इस वाली side इसमें लगा देता हूं दोस्तो इसकी wire थोड़ी छोटी मिलती है तो मैंने इसमें joint मार लिया है ताकि यह दूसरी side जो horn है वहां तक इसकी wire पहुँच जाए और इस तरीके से हम इसको दूसरी side भी लगा लेंगे दोस्तो जो horn की wires हैं यह हमने दोनों तरफ लगा लिया है तो दोस्तो horns की wire लग चुकी है positive negative wire लग चुकी है अब बसती है blue wire blue wire आपको लगानी है जो company fitted जहां आपका horn था वो निकाला आपने उसके बाद जो दो wires हैं उसमें चेक कर लेना है positive charge किसमें है positive current किसमें आ रहा है उस वाली wire में आपको यह blue wire connect करनी है दोस्तो मैं open fitting इसलिए कर रहा हूं ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए कौन सी wire कहां जा रही है और कहां connect हो रही है दोस्तो इंस्टालेशन पूरा हो चुका है तो चलिए एक बार मैं आपको हांस की आवाद चेक करा देता हूं इस तरीके से आपको यह install कर लेना है बहुत ही easy installation है जैसे कि वीडियो में बताया है अगर आपको कोई पार्ट समझ नहीं आता है तो आप comment section में मुझसे पोच सकते हैं और अगर आप channel में नए है तो channel को कर लिजे subscribe साथ इसाथ bell icon दवा दीजे क्योंकि मैं इसी तरह की two wheeler से related interesting videos आप सभी के लिए कर आता रहता हूं कि अपूँ कर दो आता है